Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज मैं फिर से एक बार एलटी टेट का क्वेश्चन पेपर लेके आया हूं, जो कि आज 24/11/2024 को आयोजित किया गया है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है, कबीरदास का जन्म कब हुआ था? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए तेरह सौ अठानवे ईस्वी।
दूसरा प्रश्न है, विपात्र किस विधा की रचना है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, यह एक लघु उपन्यास है। अगला प्रश्न है, रामचरितमानस में कुल कितने कांड हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, सात कांड है। अगला प्रश्न है, सूरदास के गुरु का क्या नाम था? इसका सही आंसर है ऑप्शन ऑप्शन डी, वल्लभाचार्य। अगला प्रश्न है, रसखान किस जाति से संबंधित हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, पठान जाति से। अगला प्रश्न है, बिहारी सतसई में कुल कितने दोहे हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, सात सौ उन्नीस। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। घनानंद किस काल के कवि हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, रीतिकाल के। प्रश्न नंबर आठ है, यामा किसकी रचना है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, महादेवी वर्मा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। नाटक जारी है यह किसकी कृति है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, लीलाधर जुगड़ी। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सरस्वती पत्रिका किस काल की है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, यह पत्रिका द्विवेदी काल की है। अगला प्रश्न है, नाथों की कुल कितनी संख्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, नाथों की नौ संख्या मानी गई है। नेक्स्ट प्रश्न है, कठिन काव्य का प्रेत किस कवि को कहा जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, केशवदास को। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। शब्दार्थो सहिते काव्यम किसने कहा? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, आचार्य भामह ने। अगला प्रश्न है, गोदान उपन्यास का नायक कौन है? सही आंसर है ऑप्शन सी, होरी। अगला प्रश्न है, अष्ट छाप की स्थापना किसने की? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, वल्लभाचार्य ने। नेक्स्ट प्रश्न है, वे दिन किसका उपन्यास है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, निर्मल वर्मा। अगला प्रश्न है, हिंदी का प्रथम कवि किसे माना जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, सरहप्पा को। नेक्स्ट प्रश्न है, भरत मुनि ने किस ग्रंथ की रचना की? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, नाट्यशास्त्र। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर उन्नीस, कामायनी पर जयशंकर प्रसाद को कौन सा पुरस्कार मिला? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, मंगला प्रसाद पारितोषिक। अगला प्रश्न है, द्विवेदी युग की समय सीमा क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हामिद किस कहानी का पात्र है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, ईदगाह। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
रिपोर्ट के लिए हिंदी में प्रचलित शब्द क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, प्रतिवेदन। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। नागरी प्रचारणी सभा का गठन कब हुआ था? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। ध्वन्यात्मक शब्दों द्वारा विचारों का प्रकटीकरण ही भाषा है, किसने कहा था? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, हेनरी स्वीट ने। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। पूर्वी हिंदी में कौन सी बोली नहीं आती? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, मेवाती। अगला प्रश्न है, गीत फरोश किसकी कविता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, भवानी प्रसाद मिश्र की। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रथम तार सप्तक का प्रकाशन कब हुआ? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, 1943 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, लाल पीला होना मुहावरे का क्या अर्थ है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, क्रोध करना। अगला प्रश्न है,
अगला प्रश्न है, नहीं पराग नहीं मधुर विकास। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, बिहारी। भूषण के काव्य का प्रधान रस कौन सा है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, वीर रस।
अगला प्रश्न है, खड़ी बोली हिंदी में लिखा गया प्रथम महाकाव्य कौन सा है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, प्रिय प्रवास। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर बत्तीस, इसमें मिलान करना था। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, चित्रावली के रचयिता कौन है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, उस्मान। अगला प्रश्न है, मानसरोवर शीर्षक से किस लेखक की कहानियां प्रकाशित हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, प्रेमचंद। अगला प्रश्न है, इतवार द एत लिटरेचर एंदुई ए हिंदुस्तान के रचयिता कौन है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, गार्सा द तारसी। अगला प्रश्न है, सीधी टिकट किसकी आत्मकथा है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, अमृता प्रीतम। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। निम्न में से किस कवि को हिंदी नवरत्न में स्थान नहीं दिया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, अमीर खुसरो। अगला प्रश्न है, भारत भारती का प्रकाशन वर्ष क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, 1912 ईस्वी। वैसे तो इसका प्रकाशन वर्ष 1914 है, परंतु विकल्प न होने की वजह से हम ऑप्शन ए पर ही मार्क करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा काव्य ग्रंथ राम से संबंधित है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, मृगावती। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
इस प्रश्न में लेखकों को उनके काल क्रम के अनुसार आरोही क्रम में व्यवस्थित करना था। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी। सबसे पहले आएगा प्रेमचंद, उसके बाद
यशपाल, उसके बाद अज्ञेय और उसके बाद मोहन राकेश। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, आदि काल को सिद्ध सामंत काल किसने कहा? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, राहुल सांकृत्यायन ने। अगला प्रश्न है, आर्य समाज की स्थापना किसने की? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, दयानंद सरस्वती जी ने। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर 43, अंग्रेज राज सुख साज सब पर भारी। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, भारतेंदु। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा नाटक मोहन राकेश का नहीं है? इसका सही आंसर है ऑप्शन, ऑप्शन डी, पहला राजा। अगला प्रश्न है, अलका किसकी रचना है? यह एक उपन्यास है। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। अगले प्रश्न में शुद्ध शब्द का चयन करना था, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, अध्ययन। अगला प्रश्न है, अर्थ की दृष्टि से शब्द के कितने भेद हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, दो भेद हैं। अगला प्रश्न है, गणेश का पर्यायवाची नहीं है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, देवनागरी लिपि में। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्लर्क को हिंदी भाषा में क्या कहा जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, लिपिक। अगला प्रश्न है, सरोज स्मृति कैसा काव्य है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, यह एक शोक गीत है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। कितनी नावों में कितनी बार रचना पर अज्ञेय को कौन सा पुरस्कार मिला? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, ज्ञानपीठ पुरस्कार। अगला प्रश्न है, मैथिल कोकिल किसका उपनाम है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, विद्यापति का। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। लक्ष्मीपुरा क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, रिपोर्ताज। अगला प्रश्न है, हिंदी की प्रथम पत्रिका का क्या नाम है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, उदंत मार्तंड। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। महेंद्रा कुमारी किस लेखिका का उपनाम है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, मन्नू भंडारी। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दश रूपक नामक ग्रंथ किसका है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, धनंजय। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, रति। अगला प्रश्न है, चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही हैं जलथल में, इसमें कौन सा अलंकार है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, अनुप्रास अलंकार। अगला प्रश्न, ऐसा कौन सा छंद है जिसके प्रथम और तृतीय चरण में तेरह तेरह मात्राएं एवं द्वितीय और चौथे में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, दोहा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
प्रश्न नंबर बासठ का सही उत्तर है ऑप्शन डी लॉन्जाइनस। अगला प्रश्न है, क का उच्चारण स्थान क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए कंठ। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान को आठवीं अनुसूची में कुल कितनी भाषाओं को स्थान दिया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी बाईस भाषाओं को। अगला प्रश्न है, कलाधर किसका उपनाम है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी जयशंकर प्रसाद। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। छायावाद स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह है, यह किस आलोचक का कथन है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी डॉक्टर नगेंद्र। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। राम की शक्ति पूजा कविता का प्रकाशन कब हुआ? इसका आंसर है ऑप्शन बी 1936 ईस्वी में। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। मुक्त छंद का प्रवर्तक किसे माना जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए निराला। अगला प्रश्न है, नागार्जुन का जन्म कब हुआ था? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 1911 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, नेता नहीं नागरिक चाहिए किसका निबंध है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी रामधारी सिंह दिनकर। अगला प्रश्न है, प्रपद्यवाद को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी नकेनवाद। अगला प्रश्न है, गजल किस भाषा का शब्द है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी अरबी भाषा का। अगला प्रश्न है, रानी केतकी की कहानी किसकी कहानी है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए इंशा अल्लाह खान। अगला प्रश्न है, ओम जय जगदीश हरे आरती की रचना किसने की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी श्रद्धाराम फिलौरी ने। अगला प्रश्न है, रूपक के कितने भेद हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी दस भेद हैं। अगला प्रश्न है, आपका बंटी क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए उपन्यास। अगला प्रश्न है, नमक का दरोगा कहानी के कहानीकार कौन है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी प्रेमचंद। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
अजगर करे ना चाकरी, पंछी करे ना काम, यह पंक्तियां मलूक दास की हैं। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, गीतांजलि किसकी रचना है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए रविंद्रनाथ टैगोर की। अगला प्रश्न है, घासीराम कोतवाल नाटक के रचनाकार कौन है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ऑप्शन ए विजय तेंदुलकर। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है, विप्लव गायन कविता किसकी है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए बालकृष्ण नवीन की। अगला प्रश्न है, कथकली किस राज्य का लोकनाट्य है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी केरल। अगला प्रश्न है, कुंजू चंचलो की प्रेम कथा हिमाचल के किस जिले में आज भी पूरी लगन के साथ गाई जाती है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी चंबा। अगला प्रश्न है,
नचिकेता कविता किस कवि की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए कुंवर नारायण। अगला प्रश्न है, केदारनाथ सिंह का जन्म कब हुआ? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए 1934 ईस्वी को। अगला प्रश्न है, केदारनाथ सिंह को अकाल में सारस काव्य संग्रह पर कौन सा पुरस्कार मिला? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी साहित्य अकादमी। अगला प्रश्न है, अज्ञेय का पूरा नाम क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी सच सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन। अगला प्रश्न है, कालिदास सच सच बतलाना पंक्तियां किस कविता की हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए कालिदास। अगला प्रश्न है, साहित्य लहरी किसकी रचना है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी सूरदास। अगला प्रश्न है, शेष गणेश महेश पंक्तियां किस कवि की हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए रसखान। अगला प्रश्न है, चंदायन किस कवि की रचना है? इसका आंसर है ऑप्शन ए मुल्ला दाऊद। अगला प्रश्न है, पद्मावत किसकी रचना है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी जायसी। अगला प्रश्न है, हरिवंश राय बच्चन की रचना कौन सी है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए मधुशाला। अगला प्रश्न है, कबीर द्वारा रचित ग्रंथ का क्या नाम है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी बीजक। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
कविता हमारे परिपूर्ण क्षणों की वाणी है। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए सुमित्रा नंदन पंत। अगला प्रश्न है, तमस किसका उपन्यास है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी भीष्म साहनी। अगला प्रश्न है अगला प्रश्न है, स्केच का हिंदी प्रयास क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी रेखाचित्र। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अंगद का पांव किस प्रकार की रचना है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए निबंध। अगला प्रश्न है, झूठा सच उपन्यास के लेखक कौन है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए यशपाल। मुख से निकली सार्थक ध्वनि को क्या कहते हैं? इसका सही आंसर है अक्षर या शब्द। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आधुनिक युग की मीरा किसे कहा जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी महादेवी वर्मा। अगला प्रश्न है, हीरामन तोता किस ग्रंथ का पात्र है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी पद्मावत। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। माफ कीजिए, प्रश्न पेपर थोड़ा सा ब्लर है। सत्यवती कथा किसकी रचना है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए ईश्वरदास। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर 104, इसमें से असत्य युग्म छांटना था, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी शमशेर बहादुर सिंह का कालिदास। अगला प्रश्न है, रीतिकाल को कलाकाल किसने कहा? इसका सही आंसर है option B doctor Ramashankar Shukla ने। अगला प्रश्न है, कौन सा कवि रीति मुक्त कवि नहीं है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी बिहारी लाल। अगला प्रश्न है।
निम्न में से कौन सा युग्म सही है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, भारत दुर्दशा। यह नाटक है, ना कि उपन्यास। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बिसल देवरासो किसकी रचना है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, नरपति नाला। अगला प्रश्न है, वापसी किसकी कहानी है? इसका आंसर है ऑप्शन ए, उषा प्रियंवदा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 112, इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, मैथिली शरण गुप्त। अगला प्रश्न है, कुंडलिया छंद में कितनी मात्राएं होती हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, 24 मात्राएं। अगला प्रश्न है, अंधा युग के रचनाकार का क्या नाम है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, धर्मवीर भारती। अगला प्रश्न है, पुष्प की अभिलाषा नामक कविता के रचयिता कौन है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, माखनलाल चतुर्वेदी। अगला प्रश्न है, कामायनी में कुल कितने सर्ग हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, 15 सर्ग हैं। अगला प्रश्न है, कलम का सिपाही किस प्रसिद्ध कवि की जीवनी है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, प्रेमचंद। अगला प्रश्न है, संदेश रासक किस काल की रचना है? इसका सही आंसर है आदिकाल। अगला प्रश्न है, आला और उदल नामक दो सरदारों की का वर्णन किस ग्रंथ में किया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, पृथ्वीराज रासो। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अर्जुन का संबंध किससे है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं, इनका संबंध बौद्धों से है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अब शुरू होता है हमारा जीएस वाला पार्ट। तो पहला प्रश्न है, भारतीय मिलिट्री अकादमी कहाँ स्थित है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, देहरादून में। अगला प्रश्न है, विश्व में सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, सुपीरियर झील। अगला प्रश्न है, गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, पद्मा के नाम से जाना जाता है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। भारत में सबसे अधिक चाय का उत्पादन कहाँ होता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, असम में। राष्ट्रीय एन एच वन किन नगरों के बीच में स्थित है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, दिल्ली अमृतसर। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। विश्व में पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, 5 जून को। अगला प्रश्न है, की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, एंडीज। विधानसभा का प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को। प्रश्न नंबर 130, इसका सही आंसर है लॉर्ड विलियम बेंटिक। अगला प्रश्न है 131, सही आंसर है ऑप्शन डी, बहादुर शाह जफर द्वितीय। अगला प्रश्न है, गुरु नानक जी का जन्म कब हुआ था? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी को।